हाय दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हमारी जो सीलन में पपड़ियाँ लगती है या फिर वॉल पे जो पपड़ियाँ लगती है उसको कैसे हटाते हैं, Damp Proofing कैसे करते हैं। तो दोस्तों बेसिकली जब भी हमारी ये दीवार बिगड़ती है उसके पीछे का कारण होता है कि हमारे जो दीवार है जहाँ पे बिगड़ी है उसके पीछे वो पानी का बहाव होता है, यानी कि बाथरूम हो सकता है या फिर आउटडोर हो जहाँ से बारिश का पानी हमारी दीवार पर डायरेक्ट लगता हो। तो ऐसी जगह पे नीचे की साइड, दीवार के नीचे की साइड पपड़ियाँ हो सकती है। तो उसके लिए दोस्तों क्या करना है ये इस वीडियो में हम पूरा बताएंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और नोटिफिकेशन दबा दीजिए ताकि आने वाली सारी painting के रिलेटेड वीडियो आप तक सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों आप जैसे देख रहे हो, हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं कि ये पपड़ियाँ कैसे निकालते हैं। जैसे ये लापी के पत्थर की मदद से पूरे के पूरे हमें जितना भी निकले उतना पूरा निकाल देना है अच्छे से, देख देख के कहीं पे हो या ना हो, जितना हो सके उतना पूरा निकालना हो और सीमेंट तक ला देना है, जिसे आप देख सकते हो। वैसे ये करने के बाद दोस्तों हम आपको बताने कि क्या करना है। ये कर दो, फिर एक बार ब्रश की मदद से पूरी दीवार पे पानी लगा दो। उसके बाद ये हमारा केमिकल आप देख सकते हो, स्मार्ट का Damp Proof है, Asian paints का एडवांस, ये यूज़ करना है। ये कैसे बनाना है ये दोस्तों, एक लीटर कलर में दो सौ एम एल पानी मिक्स करना है और अच्छे से गाढ़ा ही रखना है हमें, और डब्बे में निकाल के डायरेक्ट अप्लाई करना है। तो दोस्तों इसके लिए हम आपको पहले दिखा देते हैं, मैंने ये कलर बना के रखा है क्योंकि ये जब मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ तो ये दूसरी तीसरी बार यूज़ कर रहा हूँ मैं, इसलिए पहले से हमारे पास बना हुआ था। तो दोस्तों लकड़ी की मदद से हिला लो, आपके पास बना हुआ है पहले से ये, फिर भी अच्छे से हिलाने के बाद ये हम ये डब्बा हमें ब्रश लिया, उसकी मदद से लगाने वाली दीवार पर तो थोड़ा थोड़ा निकाल के हम लगाते हैं क्योंकि हमारे पूरे घर में अलग अलग जगह पे थोड़ा थोड़ा निकला हुआ है, उस जगह पे हम करने वाला है। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले कौन सी जगह पे करने वाला है। तो दोस्तों हमारे हॉल के बाहर की साइड बालकनी है, उसका ये पूरा है, आउटडोर है। तो ये हम यहाँ पे आपको करके बता दें, ज़्यादा कुछ करना नहीं है, ब्रश में आप देख सकते हो वैसे लगाना है, गाढ़ा है इसलिए इस तरह से पूरी तरह से हम इसके ऊपर अप्लाई कर देंगे, जिसकी मदद से हमारी एक प्लास्टिक जैसी पड़ लग जाए और जो पानी वाला है हमारा सरफेस नीचे की साइड है जो मतलब पानी नहीं होना चाहिए उस पर हमने पानी लगाया था इसलिए आपको लग रहा है वो सूख जाए, उसके बाद ही अप्लाई करना है। गीला ही गीला सीमेंट का कभी मत अप्लाई कर देना। ये करने के बाद हमें इसे मतलब जो सीलिंग है उसके आजू बाजू भी मतलब छः इंच इतना कवर कर लेना है, जिसकी मदद से ऊपर या कहीं से ऐसी सीलिंग ना आए। तो दूसरा मैं दूसरी जगह पे आपको दिखा देता हूँ। ये हमने बताया वैसे अलग अलग घर के अलग अलग साइड पे थी हमारी पपड़ी हुई निकली हुई थी, तो इसलिए हमने ये दूसरी साइड दीवार पे आ, आ चुका हूँ मैं आपको लेके। यहाँ पे भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ आपको कैसे लगानी है। आप देख सकते हो दोस्तों, वैसे पूरे में लगाना हुआ और कलर को ठीक ही रखना है, पतला मत करना। पतला करोगे तो ये इसकी डेंच जो मतलब होता है दीवार पे waterproofing करने की क्वालिटी वो चली जाती है। कंपनी बोलती है कि इसके अंदर दो सौ एम एल से ज़्यादा पानी मत डालो और चालीस से पैंतालीस स्क्वायर फुट मैक्सिमम है, उससे ज़्यादा मत करो। हो सके आपके पास बजट हो तो सीधी दीवार पे तीस से पैंतीस स्क्वायर फुट ही एक लीटर यूज़ होना चाहिए, उसे ज़्यादा मत यूज़ करो। तो दोस्तों ये हमारा था तकरीबन तीस पैंतीस फुट था, उसमें हमने वन लीटर यूज़ कर लिया है। आपको भी याद रखना है, पैंतीस फुट में वन वन लीटर यूज़ करना है। उससे कम हो सके तो कोई बात नहीं, पर उससे ज़्यादा मत करना। चालीस, पैंतालीस, पचास स्क्वायर फुट एक लीटर में मत कर देना, उसकी वजह से फिर इसकी क्वालिटी नहीं आएगी और फिर कंप्लेन आपको ही लगेगी, दिक्कत आएगी। तो ये याद रखना दोस्तों। एक बार फिर मैं आपको बता देता हूँ, पैंतीस स्क्वायर फुट वन लीटर यूज़ हो, हो जाना चाहिए पूरा, तभी हमारा अच्छे से इसका क्वालिटी और रिजल्ट आएगी। तो ये यहाँ पे भी हमने लगा ली है, आप देख सकते हो वैसे। अब हम आपको फिनिशिंग दिखा रहा हूँ। और ये दोस्तों इसमें भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, वैसे मैंने बोला था ना छः इंच बॉर्डर के आसपास भी कर देना, तो यहाँ पे भी मैं वही करने वाला हूँ, नीचे और ऊपर आप देख सकते हो वैसे मैं पूरा कर देता हूँ। ये ऊपर की साइड भी वैसे ही छः इंच या आठ इंच जितना अपना चौरस बॉक्स बना लो, जिसकी वजह से आगे भी भविष्य में उस पपड़ी जहाँ पे निकली हमने निकाली उसके आजू बाजू भी फिर से होना, वहाँ पे भी एक अच्छे से पकड़ बना के रख लीजिए। तो दोस्तों ये हो चुका है, आप देख सकते हो वैसे। अब हमको नज़दीक से भी दिखा देता हूँ किस तरह का है। दोस्तों DAMP PROOF को कम से कम चार घंटे सूखने दें, उसके बाद आप उसके ऊपर आप पुट्टी वगैरह कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी मैं आपको बता देता हूँ, हमने चार पाँच घंटे सूखने दिए, उसके बाद कैसे हो रहा है। पहले आप देख सकते हो वैसे गीला था और सीमेंट वाला हो रहा था, ये टच करने के बाद भी कुछ नहीं आ रहा है। अब इसके ऊपर हम वॉल पुट्टी लगाएंगे, उसमें भी ऐड करके। तो दोस्तों आप देख सकते हो वैसे वॉल मैक्स के हम वॉल पुट्टी यूज़ करने वाले हैं। ये हमने वॉल पुट्टी निकाली और थोड़ी बहुत आपको निकाल भी, भी निकाल के भी दिखा देता हूँ कैसे निकालनी, मतलब कैसे निकाल रहा हूँ मैं। और इसके अंदर जो अलग अलग एलिमेंट्स है, मैं वाटर से भी नहीं बनानी, इसके अंदर एक और हम मतलब इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जिसकी वजह से हमारी waterproofing बेस्ट हो सके, वो भी आपको मैं वीडियो में दिखाता हूँ, देख लो एक बार। तो दोस्तों आप देखो अब हम इसके अंदर डालने वाले हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, बात की थी डालने वाले हैं। ये हमारा है डॉक्टर फिक्सिट का थ्री ज़ीरो टू सुपर लेटेक्स। ये यूज़ करने से हमारी पुट्टी में भी वो क्षमता रह जाती है, पानी सक ना करे वैसी, और waterproofing ये भी करती है। कंपनी बोलती है कि जो DAMP PROOF आप कर रहे हो तो उसके अंदर ये हमें डालना चाहिए, ये आप भी डालना ताकि वजह से DAMP PROOF और इसके ऊपर एक और परत चढ़ जाए waterproofing के लिए। ये बेस्ट होता है दीवार के लिए, बाहर की साइड नहीं, इंडोर दीवार के लिए बेस्ट होता है। ये यूज़ करना है दस या पंद्रह के जी में दो सौ एम एल यूज़ कर दो तो बेस्ट रहता है। इसे मिक्स करने के बाद हमें इसके अंदर पुट्टी मिलाएगी, थोड़ी देर पहले शक्कर देने करने देना है, जितनी पुट्टी शक्कर है उतना, और उसके बाद हमें यूज़ करना है। तो पानी कम पड़ा है तो इसलिए हमने पानी डाल दिया है। और दोस्तों आपने नहीं देखा है वीडियो कैसे मिक्स करते हैं, पुट्टी कैसे बनाते हैं, वो भी मैं दोस्तों आपको ऊपर आई बटन में लिंक है वहाँ पे दे दूँगा।
और ये भी देख लो, ये वीडियो में भी मैं आपको पूरी तरह से बना के दिखा देता हूँ। बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए मैंने थोड़ी बहुत वीडियो स्किप भी कर दी है, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आपको पूरी प्रोसेस देखनी है तो ऊपर मैंने आपको बताया, वैसे आई बटन में है, आप और नीचे भी आप जाके देख सकते हो। तो दोस्तों ये पानी और दोनों मैंने मिलाया और अच्छे से करना है। ये तकरीबन पाँच छः किलो लापी है, इसलिए हमें पत्थर की मदद मिक्स करने में थोड़ी दिक्कत आ रही है। तो दोस्तों आपके पास बाल्टी वगैरह है तो मिक्स कर लीजिए, पर हम ये यहीं पे यूज़ करने वाले हैं क्योंकि हमारे पास बाल्टी थी, पर हमें बारह स्पेस भी था अच्छा, और ये डॉक्टर फिक्सिट केमिकल सब मिलाना था, इसलिए हमने ये टैप भी बना ली है चौरस, उसके अंदर ही बना रहे हैं, जिसकी वजह से बाहर फैले नहीं बहुत ज़्यादा। आप देख सकते हो वैसे डॉक्टर फिक्सिट डालने से एक होता है कि जो पुट्टी में थोड़ी स्मूथनेस होती है वो चली जाती है, वो पीओपी की तरह थोड़ी हार्ड होने लगती है, इसलिए लगाने में थोड़ी मतलब दिक्कत आ सकती है। तो आप थोड़ी उसको अपने हिसाब से रखें। एक और बार मैं ऊपर से डाल देता हूँ, जिसकी वजह से मैं थोड़ा पानी डालना था और वो गाड़ी थी इसलिए परली करने के लिए, तो वो भी डाल दिया है। ये हमने पाँच बनाई है, अभी ये दो सौ एम एल में अभी यूज़ करना है, इसलिए आधी बॉटल जितने बाकी रखा है। आप देख सकते हो वैसे अब कितनी अच्छे से लापी बन चुकी है। याद रखिए दोस्तों, डॉक्टर फिक्सिट डालने के बाद ये पुट्टी थोड़ी हार्ड हो जाती है और डॉक्टर फिक्सिट पूरी तरह के सेफ़ है, कोई केमिकल के लिए अपने हानिकारक नहीं है शरीर के लिए, तो ये ध्यान रखना और आराम से आप अपने हाथों से कर सकते हो। इसमें कोई हैजार्डस केमिकल नहीं आता है, इसलिए वो भी बोलते हैं कि आप अपने हाथों से यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो वैसे लापी अच्छे से बन चुकी है हमारी। हमें इसे एक बार ऐसे रब कर लेंगे, जिसकी वजह से एकदम जो छोटे छोटे दाने हो वो भी चले जाए, आप अच्छे से कम कंप्लीट हो जाए हमारे, और एकदम मुलायम लापी लगे हमारे, जिसकी वजह से हम दीवार पे भी अच्छे कर सके। तो हमारी हो चुकी है, आप देख लो, ऐसे हम पूरा करके दिखा रहे हैं, आप देख लो। मैं दोस्तों ये हमारी पुट्टी बन चुकी है, अब हम इसे लेके जाएंगे जहाँ पे हमारी दीवार में लगानी है। दोस्तों आप ये वीडियो देख लोगे तो आपको लगेगा वन स्टॉप सॉल्यूशन पूरा मिल जाएगा आपको, Damp Proofing कैसे करनी है, दीवार पे waterproofing कैसे करनी है। तो दोस्तों हमने दिखाया था जैसे ये हमारे आप देख सकते हो सूखने के बाद कैसा रफ रफ लग रहा है। ये हमारे सीमेंट का पार्ट है इसलिए लग रहा है। इसके ऊपर हम वॉल पुट्टी अप्लाई करने वाले हैं, वो भी दिखाएंगे कैसे अप्लाई करनी है। तो दोस्तों ये अब हम स्टार्ट कर रहे हैं, आप देख लो जो हम लेके आए थे वही पुट्टी है और कुछ नहीं है दोस्तों। इसे पूरे में लगाना है, ये हमें तकरीबन दो तीन बार लगाना पड़ता है, उसके तभी हमारे अच्छे से फिनिशिंग आता है। ये आप वीडियो पूरा देखो, आपको पता चल जाएगा कैसे लगानी है। तो दोस्तों ज़्यादा ना बोलते हो, आपको मैं पूरा दिखाई देता हूँ कैसे लगाते हैं।
ये रफ है इसलिए आपको याद रखना है कि कैसे भी लगाओ पहले पहले हाथ में अच्छे से फिनिशिंग आनी चाहिए, बस हमारे ये रफनेस चली जानी चाहिए। दूसरे हाथ में भी वैसा ही होता है कि करो, अगर नहीं ठीक लग रहा है तो फिर लास्ट और फाइनल तीसरे हाथ में हमारी वॉल जैसी फिनिशिंग आ जाती है। तो दोस्तों आप देख लो, अब मैं ज़्यादा बताता नहीं हूँ। तो दोस्तों अब ऐसा कुछ रहा नहीं कि हम आपको बता सकें, इसको बस ऐसा ही करना है और एक दो एक हाथ लगाने के बाद इसे चार घंटे सूखने देना है। सूखने के बाद फिर से एक और हाथ लगा देंगे तब फिनिशिंग हमारी अच्छी से आ जाएगी। दूसरे हाथ में फिनिशिंग आने के बाद अच्छे से सैंड करना है और फिर उसके ऊपर हमें जो प्राइमर लगाना है वो लगाएंगे और फिर जो प्राइमर सूखने के बाद उसे हल्का सैंड करके हम कलर लगा सकते हैं। तो दोस्तों आगे की वीडियो में हम आपको यही बत-, बताएंगे कि ऐसे इसका जो आगे का प्रोसेस है सैंड करके प्राइमर और पेंट कैसे लगाते हैं। तो दोस्तों वो भी वीडियो देखना और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।